Digital Signature क्या होता है? इससे आप अपने Manual Signature का एक Coded Version समझ सकते हैं. इस Digital Signature को आप किसी भी Document की Soft Copy पर लगा कर उसे Verify कर सकते हैं. बहुत सारे Online Portals जैसे GSG, Income Tax, PF की साइट पर भी ये अपनी Identity Verify करने के काम आता है. Digital Signature दो तरह के होता है, Class 2 और Class 3. देखने में दोनों में कोई फरक नहीं है, लेकिन हा, Class 3 Digital Signature, Class 2 से लगबत तीन गुना महेंगा है. इसलिए ज़्यादा तर लोग Class 2 Digital Signature बना कर अपना काम चला लेते हैं. Recently, MCA ने एक Circular जारी किया है. उसमें कहा गया है कि एक जनवरी 2021 से केवल Class 3 Digital Signature बनाए जाएंगे, Class 2 Digital Signature ना बनाए जाएंगे, ना ही रीनियू किये जाएंगे. तो इसलिए मेरा suggestion यह है कि अगर Digital Signature का आपको काम पढ़ता है, तो 31 December 2020 से पहले पहले एक Digital Signature बनवा लीजिए और वो भी 3 साल के लिए ताकि आपकी काफी सारी cost बच सके. Hashtag जाग रुक जनता.